Hello everyone, welcome to StudyIQ. So आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि भारत ने COP 28 की जो मीटिंग हुई है यूएई में, वहाँ पे क्लाइमेट और हेल्थ घोषणा के ऊपर सिग्नेचर क्यों नहीं किए, क्या है इसका रीज़न, क्या इंडियन गवर्नमेंट सोच रही है और क्यों हमने साइन नहीं किया, आज इस पर्टिकुलर लेक्चर के अंदर हम जानेंगे। और इस लेक्चर को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है dr vipan goyal, जैसा कि आप सबको पता है। बढ़ते हैं आगे और इस लेक्चर की जो पीडीएफ होगी वो आपको टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको यहाँ पे अपलोड कर दी जाएगी dr vipan goyal के नाम से। इसका लिंक, टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। पर्सनली आप मुझे कनेक्ट कर सकते हैं इंस्टाग्राम के ऊपर। और अगर आप स्टेट PCS एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो उत्तर प्रदेश, बिहार, उड़ीसा, पंजाब, असम, मध्य प्रदेश, जम्मू कश्मीर, हरियाणा, तो इन सभी कोर्सेज के लिंक डिस्क्रिप्शन और कॉमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे। आपको ये कोड यूज़ करना है तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा अच्छा खासा, ठीक है। तो देखिए, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो COP 28 की डेक्लेरेशन है या मीटिंग है, ये आपके GS Paper 3 के लिए बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि वहां पे क्योंकि वहां पे बहुत सारे इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन, एजेंसीज और उनके स्ट्रक्चर और मैंडेट की वहां पे बात करी गई है, तो उसके लिए भी ये टॉपिक इंपॉर्टेंट बन जाता है। नाउ अब देखिए जी, रीजन क्या है क्या है वो तो बाद में जानेंगे, लेकिन डिस्कशन का पॉइंट क्या है यहाँ पे। डिस्कशन का पॉइंट यही है कि इंडिया ने COP 28 की जो डेक्लेरेशन है क्लाइमेट और हेल्थ के ऊपर, और उसको रिफ्यूज कर दिया है कि वो साइन नहीं करेंगे। एक्चुअली इसका रीजन ये भी था क्योंकि हमने देखने को मिला कि इस 2023 का जो फर्स्ट 3 क्वार्टर्स थे वहां पे जो ग्लोबल टेम्परेचर है वो बहुत ज्यादा बढ़ के नजर आया। जो हमने टारगेट रखा हुआ है one point three, one point five degree जो प्री इंडस्ट्रियल ईयर से पहले हमने ग्लोबल वार्मिंग करनी है, इससे तो बहुत ज़्यादा बढ़ के हमें नजर आया। तो ये बहुत बड़ा रीजन बन गया क्लाइमेट और हेल्थ को इशू बनाने का, क्लाइमेट और हेल्थ को समझने का। तो COP 28 की मीटिंग में भी जो है क्लाइमेट को एक मुद्दा बनाया गया और इसके ऊपर बात करी गई और इंडिया ने इसको रिफ्यूज कर दिया। अब अगर हम बात करें, देखो जो हमारे बहुत सारी पॉलिसीज हैं, हमारी बहुत सारी पॉलिसीज लगती हैं इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, नेशनल लेवल के ऊपर। जब हमने उन पॉलिसीज को लगाया तो हमने देखा कि वो पॉलिसीज इतनी इफेक्टिवली नजर नहीं आई। वो रीजन, और उसमें जो रीजन बन के आया कि आपका जो ग्लोबल टेम्परेचर है फिर भी 2.8 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ के आया। हमने बोल रखा था कि 1.5 डिग्री टेम्परेचर, लेकिन यहां पे 2.8 डिग्री सेंटीग्रेड इंक्रीज होके नजर आया। और हमने प्लेज लिया था कि हम 2030 तक जो है बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंटली रिड्यूस कर देंगे। प्रॉमिस आप कर रहे हैं 1.5 तक, पहुंच रहा है 2.8 तक, और ये 2.8 वाला जो अभी करंटली हम पहुंच रहे हैं, तो COP 26 की मीटिंग में हमने बोला कि 2030 तक तो हम 1.5 से कम ले जाएंगे, लेकिन ये प्रॉमिस कुछ किया, काम कुछ हुआ और ये गड़बड़ हो गई। तो इसीलिए मुद्दा बन गया आपका क्लाइमेट और हेल्थ का इशू बन गया कि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है COP 28 की मीटिंग में। समझ में आया?
अब हम बात करते हैं उस टॉपिक को समझने से पहले कि हाँ इंडिया ने क्यों साइन नहीं किया, कि what is the conference of party. ये एक सुप्रीम बॉडी है United Nation framework convention on climate change conference की। इनकी मीटिंग हर साल होती है। ये सबसे पहली मीटिंग बर्लिन जर्मनी मार्च 1995 में देखने को मिली थी। अगर कोई पार्टी ऑफर नहीं करती कि सेशन वो होस्ट करेंगे तो कॉप की मीटिंग जो है वो बॉन जर्मनी सेक्रेटेरिएट उनके वहां पे रखी जाती है। जो उनके प्रेसिडेंट होते हैं वो पांच यूएन जो यूएन की रीजनल ग्रुपिंग है, जैसे कि Africa, Asia, Latin America and Caribbean, Central and Eastern Europe and Western Europe, यहां से इनके प्रेसिडेंट को अपॉइंट किया जाता है। और जनरली जब भी प्रेसिडेंट अपॉइंट होते हैं वो किसी उस देश के एनवायरनमेंट मिनिस्टर ही देखने को आपको मिलते हैं। ये हमेशा उस टाइम पे इलेक्ट करते हैं जब जैसे ही कॉप सेशन जो है ओपन किया जाता है तुरंत इनके प्रेसिडेंट को इलेक्ट कर दिया जाता है यहां पे। तो ये थोड़ा बहुत आपको कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज के बारे में पता होना चाहिए। समझ में आया? अब ये देखते हैं कि जो हमारी COP 28 की जो मीटिंग थी वहां पे हमने क्लाइमेट और हेल्थ के बारे में बात किया और उसमें 123 कंट्रीज ने साइन किया, जैसे कि example US, UK, Germany, Australia and European Union. देखिए ये जो कंट्रीज हैं ना ये ऑलरेडी डेवलप्ड कंट्रीज हैं और इंडिया ने इस पे साइन नहीं किया और इंडिया जो है वो डेवलपिंग कंट्री है, अभी धीरे धीरे हम डेवलप्ड स्टेज की तरफ जा रहे हैं। लेकिन इस COP 28 की मीटिंग में क्लाइमेट और हेल्थ को इशू हमने जो बनाया, पूरे वर्ल्ड लेवल पे क्लाइमेट और हेल्थ के बारे में बात हुई और इसमें क्या ऐसी बातें करी गई। सबसे पहले इन्होंने हेल्थ कंसीडरेशन को इंक्लूड किया और उन्होंने बोला कि जो पेरिस एग्रीमेंट में United Nation framework convention and climate change ने जो बातें बोली हुई है कि हेल्थ को इंक्लूड करना ही करना है, तो यहां पे COP 28 की मीटिंग में इसको भी इंक्लूड किया गया यहां पे। और हेल्थ को इंक्लूड किया गया क्लाइमेट प्लानिंग के साथ, क्योंकि आपको पता है कि जब जब तक आप ग्रीन हाउस गैसेस की एमिशन को कम नहीं करेंगे, और जब देखो क्योंकि देखो ग्रीन हाउस गैसेस क्या करेंगी, आपके जो एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर है वो बढ़ाएंगी, और ऑब्वियसली बात है जैसे एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर बढ़ेगा, सन जो यूवी रेज हैं वो धरती के ऊपर आएंगी तो हेल्थ के ऊपर इशू बनेगा। तो इसीलिए हमने बोला कि हमने ग्रीन हाउस गैसेस की इमिशन को कम करना है, ऐसी स्ट्रेटेजीज बनानी है जिससे इमिशन तो कम ही कम हो लेकिन हेल्थ के ऊपर भी हम ध्यान दे पाएं। और इसीलिए इन्होंने वन हेल्थ अप्रोच का भी पॉइंट यहां पे रखा और इसमें बोला कि ह्यूमन हेल्थ, एनिमल हेल्थ और इन्वायरमेंट दे आर इंटरकनेक्टेड, और हमने वन हेल्थ अप्रोच को जो है एनकरेज करने की यहां पे बात करी। So all these are in the climate and health वाले पॉइंट्स में, ठीक है। और दूसरी बात बोला green house gas emission from the healthy system. आपको पता है कि आपको पता है कि जो ग्रीन हाउस गैसेस की अगर एमिशन होती है तो वर्ल्ड वाइड क्या हो सकता है, लेकिन यही डिक्लेरेशन यहां पे भी लिया गया कि हमने इसको सस्टेनेबल तरीके से जो है प्रमोट करना है हेल्थ केयर सिस्टम को।
इन्वायरमेंट और क्लाइमेट फैक्टर को एड्रेस करना है, क्योंकि आपको पता है जब जैसे आपने देखा होगा इन्वायरमेंटल कंडीशंस बिगड़ती चली जा रही हैं, क्लाइमेट कंडीशंस बिगड़ती चली जा रही हैं, तो ऑब्वियसली बात है इम्यूनिटी हमारी और प्लस जो भी माइक्रोब्स हवा में घूमते हैं, नेचर में हैं, तो उनका रेजिस्टेंस जो है, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस जो है वो बढ़ता चला जा रहा है, यानी कि दवाइयां इनके ऊपर काम नहीं कर रही। तो आपको देखने को मिलते हैं पेंडेमिक्स, ठीक है, एपिडेमिक्स, आपने देखा होगा कोरोना वायरस, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो हैं, ये जो सारी चीजें हैं, जूनोटिक डिजीजेज जो हैं, जो एनिमल से फैलती हैं, इसके लिए आपको प्रिवेंशन करना है, प्रिपेयर रहना है और रिस्पॉन्स के लिए तैयार रहना है, क्योंकि अगर इन्वायरमेंट खराब हो रहा है, क्लाइमेट फैक्टर्स खराब हो रहे हैं, हेल्थ के ऊपर आएगा आएगा कोई ना कोई इशू आएगा जिससे एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस बढ़ेगा। और इस चीज़ के लिए वन बिलियन डॉलर फाइनेंस करने की बात करी है क्लाइमेट और हेल्थ के ऊपर, और जिसमें बहुत सारी एजेंसीज जैसे कि Rockefeller Foundation, Green Climate Fund, Asian Development Bank और ग्लोबल फंड जैसे जो बड़े-बड़े, अ, जो है, अ, फाउंडेशंस हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इन्होंने वन बिलियन डॉलर देने की यहाँ पे बात करी। अब लेकिन अभी भी हमें ये नहीं पता लग रहा कि इंडिया ने क्यों साइन नहीं किया। वो इंडिया ने इसीलिए साइन नहीं किया, पहली बात तो जो इसकी COP 28 या कॉप की मीटिंग्स होती हैं ये लीगली बाइंडिंग नहीं होती और ये आपका वॉलंटरी एक्शन है जो आप मानो ना मानो। लेकिन हमने COP 28 की डिक्लेरेशन से दूर क्यों रहे? सबसे पहली बात तो हमारा प्रैक्टिकल कंसर्न ये रहा, क्योंकि आपको पता है कि जो वैक्सीन्स होती हैं और मेडिसिन होती हैं उनको स्टोर करने के लिए कोल्ड स्टोरेज रूम की जरूरत होती है और उसके लिए कूलिंग इफेक्ट जरूरी है और उसके लिए हमें ग्रीन हाउस गैसेस यूज करनी पड़ती हैं। लेकिन इंडिया जैसे देश के लिए जो कि डेवलपिंग देश है हमारा, अभी डेवलप स्टेज की तरफ हम जा रहे हैं, तो ये जल्दी से जल्दी शॉर्ट टाइम फ्रेम में जल्दी से जल्दी जो है हम इसको आ, मतलब ख़त्म कर दें, ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता। और दूसरी बात है एथिकल कंसर्न, रीजन कि हमारी जो ग्लोबल एमिशन है जस्ट हम फोर परसेंट से कम जो ग्लोबल एमिशन कर रहे हैं जो आपके ये ग्रीन हाउस गैसेस की, तो इसका मतलब ये हुआ कि जब आपके डेवलप्ड देश थे जैसे यूएस, यूके वगैरह देश थे, जब पूरे एनवायरनमेंट को खराब कर रहे थे तब भी हमारी ग्लोबल एमिशन जो है चार परसेंट से ज़्यादा नहीं हो रही थी, और वो इतना कोल कोल यूज़ कर रहे हैं, पोल्यूशन कर रहे हैं, वो डेवलपिंग से डेवलप्ड बन चुके हैं। लेकिन हम डेवलपिंग पे हैं तो हमारा तो राइट होगा ना कि हम इसको यूज़ करें, कोल को यूज़ करें, ताकि इंडिया को डेवलपिंग नेशन से डेवलप्ड स्टेज की तरफ हम लेके जाएं। वो ऑलरेडी डेवलप्ड हो चुके हैं तो उनको कम करना चाहिए, हमें डेवलपिंग देशों को यूज़ करके हम आगे और डेवलप की डेवलप्ड स्टेज की तरफ हमें जाना चाहिए। और इससे जो है जो है इससे बैलेंसिंग ग्रोथ और ट्रांसफॉर्मेशन, क्योंकि इंडिया जो है वो बहुत ज़्यादा चैलेंज फेस कर रहा है रिन्यूएबल एनर्जी के ट्रांजिशन की तरफ। देखो हमें हम अगर हम बात करें, हम कोल, डीजल, पेट्रोल ये सब चीज़ें यूज़ करते आ रहे हैं। रिन्यूएबल एनर्जी पहली बात तो पैदा करना, दूसरी बात यह है कि इस रिन्यूएबल एनर्जी उतनी पैदा करी जा सकती है कि हमारे पूरे देश की 140 करोड़ से ऊपर जो जनता है, जो पॉपुलेशन है, उसको हम जो है सारी चीज़ें प्रोवाइड कर सकें। तो इसीलिए हमारी जो है ये हम चैलेंजेस फेस कर रहे हैं इस चीज़ के लिए।
और अगर हम डीकार्बनाइज कर देंगे हेल्थ सेक्टर को तो हमारी इकॉनमी, अपॉर्चुनिटी और चैलेंजेस और भी बढ़ जाएंगे। समझ में आया? और अगर मान के चलो कि हमने देश में, हमारे जैसे देश में जब हम बोल रहे हैं कि यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज हम करेंगे, और हेल्थ कवरेज करने के लिए आपको वैक्सीन्स, मेडिसिन की जरूरत है, और उसको करने के लिए ग्रीन हाउस गैसेस की जरूरत है। अगर हम ग्रीन हाउस गैसेस को कम करेंगे तो ये यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज को पूरा नहीं कर पाएंगे। और ऊपर से एक्सट्रीम जो वेदर इवेंट्स हो रहे हैं, ये दोनों ड्यूल चैलेंज जो हैं हमारे इंडिया के क्लाइमेट कंसर्न के लिए कॉम्प्लेक्स बनते चले जा रहे हैं। तो इसीलिए इंडिया ने ये जो है COP 28 की डिक्लेरेशन जाने के क्लाइमेट और हेल्थ के ऊपर हमने साइन नहीं किया। आपको क्या लगता है कि हाँ इंडिया ने ये काम सही किया या नहीं किया? आप कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताएंगे। और इस लेक्चर की जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको मिल जाएगी, तो यहाँ पे ज्वाइन करना मत भूलना। और कैसा लगा लेक्चर, ये मेंस आंसर राइटिंग की प्रैक्टिसेस हम करेंगे। मैं आपको शॉर्ट में आपको पूरा टॉपिक समझाऊंगा और इसकी जो पीडीएफ है वो यहाँ पे मिल जाएगी। जी, जो पूरा डिटेल वाला लेक्चर है, जो पॉइंट्स लिखे हुए थे वो मैं यहाँ पे आपको बता दूंगा। तो आपको लेक्चर कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताना, और इस मेन सीरीज को हम आगे बढ़ाएं या ना बढ़ाएं ये भी बिल्कुल कमेंट सेक्शन में लिखना। ये जो है जी एस थ्री का एक पार्ट था। अगले वाले क्लासेस में मैं एक एमसीक्यूज भी लेके आया करूंगा इसके साथ कि हाँ जो भी हमारा टॉपिक होगा उसके साथ क्या एमसीक्यूज बन सकता है, तो आप वो भी हम बताना, ठीक है। तो लेक्चर के बारे में ज़रूर बताना। और thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.